हमें से ज्यादा तर लोग जानते हैं कि हमारा पाचिन तंत्र कैसे काम करता है लेकिन जो लोग नहीं जानते उनके लिए हम संचेप में समझाते हैं कि या काम कैसे करता है हम जो भोजन करते हैं वह हमारे पेट में जाता है फिर छोटी आथ से होते हुए बड़ी आथ में जाता है और फिर शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है कोलोन हमारी बड़ी आथ का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है जो आतिरिक्त द्वर को पुनह अवसोसित करने का महत्वपूर्ण कारे करता है और हमारे शरीर के वेश्प्रोडट्स को प्रोसेस कर हमारे शरीर से मल के रूप में बाहर निकाल देता है हर बार जब या प्रक्रिया होती है तो कुछ वेस्टिज यानी मल पीछे छूट जाते हैं जो लंबे समय तक जमा हो जाते हैं और विविन पाचन और स्वास्ते समंदी परिशानिया पैदा करते हैं इसी वजह से अक्सर हमें कोलोन क्लीन्स थेरपी जिसे आम बोल चाल की भासा में आतों की सफाई बोलते हैं इसे करने की सला दी जाती है ऐसी अलग-अलग तक्नीके जिनके द्वारा कोलोन क्लीन्स थेरपी की जाती है जैसे की दवाईों के द्वारा, एनिमा के द्वारा, कोलोन हाइड्रो थेरपी या इरिगेशन आदी के द्वारा हम इन पर विस्तार से चर्चा नहीं करेंगे लेकिन बस आपको बता दें कि इन टेक्नीक्स को लागो करने से पहले संबंधित चिकित्सक की सला लेना बहुत ही जरूरी है जब भी इन टेक्नीकों के द्वारा लाबों की बात की जाती है तो इसको लेके दो अलग-अलग करना पाच्चन में शहायता, समग्र स्वास्त में सुधार, कोलोन कैंसर के खत्रे को कम करना वहीं दूसरे पक्ष का कहना है कि इन दावों का कोई विज्ञानिक प्रमान नहीं है साथ ही उनका ये भी कहना है कि कोलोन टेरेपी के गंभीर दुष परिणाम भी हो सकते हैं जै इनके जोखिम के बारे में चिंता करने के बजाएं क्यों ना हम कुछ ऐसे स्वस्थ और प्राक्रितिक तरीकों को अपनाएं जो हमारे आतों की देखवाल करें तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे पांच ऐसे घरेलो उपचार हमारे आतों को साफ रखने में मदद करने वाले कुछ इस प्रकार हैं पहला नीमबू पानी नीमबू वाइटीमिन सी और एंटी आक्सिडेंस से भर पूर होता है ये कई लाव प्रदान करता है जैसे कि मेटाबॉलिजम बढ़ाता है पेड़ साफ करता है और डिटॉक्सिकेशन में मदद करता है नीमबू पानी बन पीएं दूसरा व्रोकली और पालक जैसी सबजियां ये सबजियां फाइवर से भर पूर होती हैं और आतों लीवल के लिए अत्यधिक फाइदेमंद होते हैं ये एंटियोक्सिडेंट और खनीजों से भी भरे होते हैं और इमिनिटी को भी बढ़ाते हैं इस प्रकार इसे अक्सर योगहर्ट के बारे में सुना होगा ऐसा इसलिए है क्योंकि योगहर्ट प्रोबायोटिक है जिसका अर्थ है कि इसमें लक्तो बैसिलस नामक हिल्दी बैक्टेरिया होता है जो पाचन में सुधार करता है और पाचन तंत्र की देखबाल करता है और यह हमारे आत की स सफाई में भी मदद करता है इसलिए रोजाना एक से दो कटोरी योगहर्ट जरूर खाए चौथा ऐलुवेरा जूस एलुवेरा फाइवर से भर पूर होता है या एक प्राकेटिक डिटॉक्सिफायर है और इसमें लेक्जिटिप प्रॉपर्टीज भी होते हैं जो आंतों की स किस्वास्ति लावों के बारे में जानते हैं जैसे किया श्रीट के डिटॉक्सिफिकेशन मदद करता है वजन घटाने में मदद करता है और मेटाबोलिजम को पढ़ाता है लेकिन हमें से बहुत से लोग इस बात से अवगत नहीं है कि यह आतों की सफाय में भी प्रभावी है इसमें मौजूद पॉलिफिनॉलिक नामक योगिक के कारण ऐसा होता है इन ही वजों से अपने नियमित चाई या कॉफी को ग्रीन टी से रिप्लेस करें आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए स्टे हिल्दी और से बलस्ट थांक यू